आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और BIOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Doubtnut पर आप पाएं कोटा के बेस्ट और टॉप टीचर्स जैसे NV sir, GB sir, Akanksha ma'am के फ्री वीडियो लेक्चर्स। आज ही डाउनलोड कीजिए Doubtnut app.
Hello guys, so इस वीडियो में हम देखेंगे अपना last part of respiration in plants. Okay, previous video में हमने देखा था क्या, क्रेब्स साइकिल। ओके, फिर उसके बाद देखा था electron transport system and oxidative phosphorylation. देखा था हमने वहाँ पे कि कैसे एनएडीपी से और FADH2 से अपना बनता है क्या, एटीपी। अब हम देखेंगे अपने बैलेंस शीट कि हाँ भैया जो अपना पूरा लेखा जोखा होता है बेसिकली इस पूरे प्रोसेस का, कितने एटीपी बन रहे हैं, कितने एटीपी नहीं बन रहे हैं, मतलब टोटल प्रोडक्शन कितना हुआ, सिंपल सी बात है। ठीक है, अब देखो इन्होंने ये फालतू की बकवास लिख रही है, इसकी ज़रूरत नहीं है। अपना जो अल्टीमेट रिजल्ट है इस पूरे पैराग्राफ में वो क्या है कि नेट गेन जो होता है अपना वो कितना होता है, 36 एटीपी मॉलिक्यूल्स का, सिंपल। तो अब हम आपको ये दिखाएंगे, अपनी खुद से बैलेंस शीट बनाएंगे, इनकी बैलेंस शीट पे नहीं जाएंगे और देखेंगे कि 36 एटीपी मॉलिक्यूल्स टोटल अपने कैसे हुए। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले ग्लाइकोलाइसिस, तो ग्लाइकोलाइसिस से अपने डायरेक्ट दो एटीपी का नेट गेन हो रहा था, तो दो एटीपी अपने वहाँ से आ गए। ठीक है, फिर हमें यहाँ पे क्या मिल रहे थे ग्लाइकोलाइसिस के अंदर, दो ही एनएडीएच। तो इस दो एनएडीएच से हमें कितने मिलेंगे, एक एनएडीएच से तीन मिलते हैं, तो टू इंटू थ्री यहाँ पे हो जाएंगे अपने सिक्स, सिक्स प्लस टू टोटल अपने ग्लाइकोलाइसिस के हो गए एट एटीपी। ठीक है, अब फिर हमने देखा था क्या, जब अपना पायरुवेट का कन्वर्जन होता है किसके अंदर, एसिटाइल कोएंजाइम ए के अंदर, एसिटाइल कोएंजाइम ए के अंदर, तो भी अपने क्या रिलीज होते हैं, एक मॉलिक्यूल ऑफ एनएडीएच। अब दो पायरुवेट को कन्वर्ट करना है तो जाहिर सी बात है कि कितने रिलीज होंगे, दो एनएडीएच, यानी कि फिर से टू इंटू थ्री, इस प्रोसेस में सिक्स एटीपी का फॉर्मेशन होता है। अब आते हैं हम लास्ट अपना क्रेब्स साइकिल पे। ठीक है, तो क्रेब्स साइकिल में क्या होगा, देखो यहाँ पे हमें मिलते हैं क्या, सिक्स एनएडीएच टू, ठीक है, दो एफ ए डी एच टू और दो अपने जीटीपी, बेसिकली जीटीपी या कह सकते हैं आप इसको डायरेक्टली एटीपी। ठीक है, सिक्स इंटू थ्री इंटू टू ये कितना हो जाएगा, एटीन, ये हो जाएगा अपना फोर, ओके, और यहाँ पे तो दो है ही, तो ये टोटल कितना आ जाएगा, देखो एटीन और टू ट्वेंटी और ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर यहाँ पे कितना था, एट और सिक्स फोर्टीन, फोर्टीन हो गया। तो टोटल कितना आ जाएगा? थर्टी एट एटीपी। तो अब आप सोच रहे होंगे यार एनसीईआरटी में तो थर्टी सिक्स दे रखा था, तो अपनी क्या बैलेंस शीट में गड़बड़ हो गई? नहीं, कोई गड़बड़ नहीं हुई है। देखो होता क्या है कि हमने देखा था ऊपर कि दो अपने एनएडीएच कहाँ पे बन रहे थे? ग्लाइकोलाइसिस के टाइम पे, और ग्लाइकोलाइसिस जो है अपना ये अकर करता है साइटोप्लाज्म के अंदर। तो जब हम साइटोप्लाज्म से माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर क्या भेजते हैं, एनएडीएच भेजते हैं, तो यहाँ पे यूटिलाइजेशन होता है एटीपी का, ठीक है। और पर एनएडीएच एक एटीपी मॉलिक्यूल का यूटिलाइजेशन होता है। तो जाहिर सी बात है कि दो एनएडीएच आए तो दो एटीपी का होगा, तो माइनस अगर इसमें हम टू कर देंगे तो कितना आ जाएगा, थर्टी सिक्स एटीपी का नेट गेन। अब देखो ये भी डिपेंड करता है अपना किसके ऊपर कि कौन से शटल से, शटल कह सकते हैं बेसिकली गेट कह सकते हैं, कौन से गेट से अपना एनएडीएच जो है वो अंदर आ रहा है। एक गेट का नाम होता है क्या, ग्लिसरॉल थ्री फॉस्फेट, और एक गेट का नाम होता है मैलेट एस्पार्टेट शटल, और we can say aspartate gate, ठीक है। तो ये जो गेट है ये तो एटीपी यूज़ करता है, लेकिन मैलेट वाला एटीपी यूज़ नहीं करता, ठीक है। और ये हमें देखने को मिलता है किसके अंदर, हार्ट हो गया, किडनी हो गया, ठीक है, और ऑर्गन्स हो गए, ठीक है, अदर एसेसरी नेसेसरी ऑर्गन्स हो गए। तो बेसिकली ऑर्गन्स जो होते हैं उसके अंदर हमें मैलेट शटल देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि ऑर्गन्स को एनर्जी का रिक्वायरमेंट ज़्यादा होता है, इसलिए अगर वो यहाँ पे भी एटीपी बचाएंगे तो अच्छी बात है, ताकि वो उसको एनर्जी में यूज़ कर सकें, ठीक है। लेकिन most of the living cells के अंदर glycerol three phosphate shuttle present होता है, तो हम नेट गेन जो है हमेशा कंसिडर करते हैं कितना, थर्टी सिक्स एटीपी। एग्जाम में अगर आएगा थर्टी सिक्स एटीपी और थर्टी एट एटीपी तो आपको मार्क करना पड़ेगा थर्टी सिक्स एटीपी, ठीक है। अगर वो स्पेशली मेंशन करते हैं कि भैया मैलेट शटल यूज़ करा गया है तो थर्टी एट एटीपी मार्क कर सकते हैं आप, ओके। या एग्जाम में स्पेशली मेंशन कर देंगे कि हार्ट के अंदर कितने एटीपी का गेन होता है, तो हमारा आंसर क्या होगा, थर्टी एट, ओके। अब हम देखेंगे क्या अपना एरोबिक रेस्पिरेशन की एफिशिएंसी। तो टोटल गेन जो हो रहा था एटीपी का वो कितना हो रहा था, थर्टी सिक्स एटीपी। एक एटीपी जो होता है वो यील्ड करता है कितना, thirty four kilo joule per mole of energy. तो अपना क्या आएगा यहाँ पे देखो, थर्टी सिक्स इंटू थर्टी फोर कर दें या दोनों केस का निकाल लेते हैं, थर्टी सिक्स का और थर्टी एट का, ओके। तो थर्टी एट इंटू थर्टी फोर, तो यहाँ पे अपना क्या आएगा, one nine sorry one two nine two kilo joule per mole, okay. और यहाँ पे आएगा one double two four kilo joule per mole. अब एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल से हमारे इतने एटीपी निकले हैं और एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल में कितनी एनर्जी होती है? Two eight seven zero kilo joule per mole, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पे क्या करना है, simply one double two four divided by two eight seven zero into hundred, ठीक है, और फिर यहाँ पे one nine two divided by two eight seven zero into hundred. अब ये यहाँ पे कितना आता है, फोर्टी फाइव परसेंट, ओके, और यहाँ पे अपना आता है अप्रॉक्सीमेटली फोर्टी थ्री परसेंट। तो ये हो गया अपना एनर्जी ऑफ एरोबिक रेस्पिरेशन, ठीक है। अगर इसको हमें साथ में कंपेयर करना हो किसके, फर्मेंटेशन वाले के। अब फर्मेंटेशन में अपना टोटल एटीपी का गेन कितना हो रहा था, दो ही हो रहे थे। तो अब देखो सिंपली दो को थर्टी फोर से मल्टीप्लाई करोगे कितना आ जाएगा, सिक्सटी एट आ जाएगा। Two eight seven zero into hundred ये आता है अपना अप्रॉक्सीमेटली थ्री परसेंट के आसपास। और हमने पहले ही बताया था कि एनारोबिक रेस्पिरेशन में एनर्जी प्रोडक्शन कितना होता है, लेस देन सेवन परसेंट, ठीक है, जो कि यहाँ पे हमें देखने को मिल भी रहा है। तो ये हो गया अपना रेस्पिरेटरी बैलेंस शीट वाला टॉपिक फिनिश। अब हम स्टार्ट करेंगे क्या, एम्फीबोलिक पाथवे। अब देखो एम्फीबोलिक से मतलब क्या है यहाँ पे, इस चीज़ को हम समझते हैं। यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा है, कैटाबॉलिज्म भी हो रहा है। कैटाबॉलिज्म का मतलब कि ब्रेकडाउन, ठीक है, और एनाबॉलिज्म, एनाबॉलिज्म का मतलब कि किसी चीज़ का सिंथेसिस। तो जब दोनों चीज़ देखने को मिलती है हमें किसी पाथवे के अंदर, तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम एम्फीबोलिक पाथवे कहते हैं। अब हमें इतना पता है क्या कि अपना जो ग्लूकोज है, ठीक है, बेसिकली क्या है, फेवर्ड सबस्ट्रेट है फॉर रेस्पिरेशन, ओके। जितने भी कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं सबसे पहले उनको कन्वर्ट किया जाता है किसके अंदर, ग्लूकोज के अंदर, उसके बाद उसका रेस्पिरेशन स्टार्ट होता है। अब देखो बाकी के जो सब्सटेंसेस हैं जैसे कि फैट्स हो गए, प्रोटीन्स हो गए, उसको भी हम रेस्पायर कर सकते हैं, बट उनका भी पहले ब्रेकडाउन करा जाएगा किसके अंदर, ग्लूकोज के अंदर। जैसे कि यहाँ पे देखो इस वाले फिगर में ये है अपना फैट, ठीक है। तो फैट जो है उसको पहले ब्रेक किया किसके अंदर, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल के अंदर। अब ग्लिसरॉल जो है ये एंटर कर सकता है रेस्पिरेशन वाली प्रोसेस के अंदर, कहाँ से, डाईहाइड्रोक्सी एसिटन और ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट वाले स्टेप से। फैटी एसिड अपने एंटर करेंगे कहाँ से, एसिटाइल कोएंजाइम ए से। अब यहाँ से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाला है, उसको ध्यान से देखना। कार्बोहाइड्रेट्स जो है अपने ग्लूकोज बन रहे हैं, अल्टीमेटली क्या बन रहा है यहाँ पे, acetyl coenzyme A, proteins, amino acids, pyruvic acid, ultimately acetyl coenzyme A. Exam में ऐसा क्वेश्चन आता है कि भैया रेस्पिरेशन के टाइम पे फैट्स, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन के तीनों के टाइम पे हमें कौन सा कॉमन प्रोडक्ट देखने को मिलता है, तो कौन सा देखने को मिल रहा है, एसिटाइल कोएंजाइम ए। अब आप सोच रहे होंगे कि आगे पूरा क्रेब्स साइकिल कॉमन ही तो है, तो वो तो कॉमन है, लेकिन फर्स्ट कॉमन प्रोडक्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और यही ऑप्शन में देते हैं हमें, ठीक है। अब वापस आते हैं हम, जो हमने नीचे डिस्कस करा उसी को यहाँ पे डिटेल में दे रखा है। जैसे कि देखो फैट्स जो होंगे अपने, उनको ब्रेक करना पड़ेगा किसके अंदर, ग्लिसरॉल के अंदर और फैटी एसिड्स के अंदर। और अगर फैटी एसिड्स को हमें रिस्पायर करना है तो उसको हमें डिग्रेड करना पड़ेगा एसिटाइल कोएंजाइम ए के अंदर।
तो मैं यहाँ पे ये सब लिखने भी जा रहा हूँ, उसका एक रीज़न है कि फैटी एसिड से हमारे क्या बनते हैं, एसिटाइल कोएंजाइम ए। आगे ग्लिसरॉल जो होगा अगर उसको एंटर करना है पाथवे तो वो कन्वर्ट होगा किससे, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड में। तो अगर ग्लिसरॉल को पाथवे में एंटर करना है तो वो पागल बन जाएगा, यानी कि फॉस्फोग्लिसरिक एसिड बन जाएगा, ठीक है। प्रोटीन्स को डिग्रेड होना पड़ेगा बाय प्रोटीएसिस और बनना पड़ेगा क्या, अमीनो एसिड। उसके बाद ही वो एंटर कर सकते हैं किसके अंदर, क्रेब्स साइकिल के अंदर, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि जो रेस्पिरेटरी सब्सटेंसेस हैं या रेस्पिरेशन जो है उसके अंदर सबस्ट्रेट्स का क्या हो रहा है, ब्रोक डाउन ही हो रहा है। तो रेस्पिरेशन को क्या कंसिडर किया जाता था कि भैया ये कैटाबॉलिक प्रोसेस है। अब आपको भी स्टार्टिंग से ये लग रहा होगा कि यार यहाँ पे तो सब कुछ ब्रेक ही हो रहा है। हमने क्या बोला कि ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन, ब्रेकडाउन। तो अब हमारे दिमाग में क्या बैठ गया है कि ये कैटाबॉलिक प्रोसेस है, बट ऐसा नहीं है। क्यों ऐसा नहीं है उस चीज़ को हम समझते हैं। तो जैसे कि हमने ऊपर बोला कि डिफरेंट पॉइंट्स पे अपने रेस्पिरेटरी पाथवे के अंदर डिफरेंट सबस्ट्रेट्स एंटर करते हैं और उनको रेस्पायर किया जाता है टू डिराइव एनर्जी। अब इंपॉर्टेंट बात यह है क्या कि अगर इसको हम विड्रॉ करते हैं रेस्पिरेटरी पाथवे से तो हम क्या कह सकते हैं कि हम इससे यानी कि एसिटाइल कोएंजाइम को अगर विड्रॉ करते हैं तो उससे हम फैटी एसिड्स बना सकते हैं, ठीक है। यानी कि इसको एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझो कि जैसे अगर फैटी एसिड्स को हम ब्रोक कर रहे हैं to acetyl coenzyme A before entering respiratory pathway, जब उसकी ज़रूरत है, यानी कि जब आपको एनर्जी की ज़्यादा ज़रूरत है। लेकिन अब जब ऑर्गेनिज्म को फैटी एसिड्स की ज़रूरत है तो क्या एसिटाइल कोएंजाइम को हम विड्रॉ कर सकते हैं पाथवे से और बना सकते हैं फैटी एसिड, ठीक है। तो हाँ, ऐसा हम बिल्कुल कर सकते हैं। इसलिए अपना जो रेस्पिरेटरी पाथवे होता है उसको हम कैटाबॉलिक नहीं कहते, या कह सकते हैं उसमें सिर्फ ब्रेकडाउन नहीं हो रहा है बल्कि सिंथेसिस भी होता है किसका, फैटी एसिड्स का, ठीक है। सिमिलरली जब ब्रेकडाउन होगा किसका, प्रोटीन्स टू, जब प्रोटीन से जब अपने वो बनते हैं, जैसे नीचे हमने देखा था क्या अमीनो एसिड्स, तो अमीनो एसिड से वापस क्या हम रेस्पिरेटरी पाथवे से अमीनो एसिड्स लेके फिर से प्रोटीन्स नहीं बना सकते अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट। तो बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है, कैटाबॉलिज्म हो रहा है, ठीक है, यानी कि ब्रेकडाउन हो रहा है किसका, सब्सटेंसेस का या सबस्ट्रेट्स का, और उनका सिंथेसिस भी हो रहा है। और जब दोनों चीज़ें हो रेस्पिरेटरी पाथवे के अंदर, किसी भी पाथवे के अंदर दोनों चीज़ें हो, तो उसको हम क्या कह देते हैं, एम्फीबोलिक। तो यहाँ पे इसलिए यही कह रखा है कि इसलिए अपना जो रेस्पिरेटरी पाथवे होता है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम एम्फीबोलिक पाथवे कहते हैं रेदर देन कैटाबॉलिक वन। अब एग्जाम में यहाँ से भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया है कि भैया रेस्पिरेटरी पाथवे जो है आपका कैटाबॉलिक है, मेटाबॉलिक है और एम्फीबॉलिक है। आंसर क्या होगा, एम्फीबॉलिक होगा। ओके, अब हम कुछ इंटरमीडिएट्स देख लेते हैं जो अपने रेस्पिरेटरी पाथवे के हैं लेकिन उनको वेरियस कंपाउंड के प्रिकर्सर के लिए, फॉर्मेशन के लिए यूज़ किया जाता है। तो आपको क्या करना है, इसको नोट करना है क्योंकि एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है। Acetyl coenzyme A, fatty acids तो ये बना ही रहे हैं, लेकिन कैरोटिनॉइड्स जो होते हैं, ठीक है, कैरोटिनॉइड्स के बारे में हमने फोटोसिंथेसिस वाले चैप्टर में पढ़ा था, ये अपने पिगमेंट्स होते हैं और टर्पीन्स, साथ ही साथ गिबरलिन। तो अपना ये क्या है, प्लांट ग्रोथ हार्मोन है, और ये भी किससे बन रहा है, एसिटाइल कोएंजाइम ए से। फिर हमने देखा था क्या कि सक्सिनाइल कोएंजाइम ए ये भी बन रहा था, ठीक है। तो ये रॉ मटेरियल होता है किसके लिए, for chlorophyll as well as cytochrome. तो साइटोक्रोम अपना क्या है, इलेक्ट्रॉन कैरियर है, ठीक है, जो हमें इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में देखने को मिलता है। फिर अपना ऑक्सैलो एसिटिक एसिड भी बन रहा था, तो ये क्या बनाता है, एल्कालॉइड्स और साथ ही साथ प्रेमिडाइंस। प्रेमिडाइंस अपने क्या होते हैं, नाइट्रोजनस बेसिस होते हैं। और लास्ट यहाँ पे है अल्फा कीटो ग्लूटारिक एसिड और ग्लूटारेट, ठीक है। इससे क्या बनता है अपना अमीनो एसिड्स, और अमीनो एसिड से बन सकता है क्या अपना प्रोटीन्स। तो इसलिए हमारा जो रेस्पिरेटरी पाथवे हो गया वो क्या हो गया, एक एम्फीबोलिक पाथवे भी हो गया। अब अपना लास्ट टॉपिक बचा है इस चैप्टर का, रेस्पिरेटरी क्वेश्चन, जो कि बहुत ही ईजी है, लेकिन उससे भी बहुत क्वेश्चंस आते हैं, तो हल्के में मत लेना। ओके, तो रेस्पिरेटरी क्वेश्चन क्या होता है, बेसिकली अपना वॉल्यूम रेशियो होता है किसका, volume of CO2 evolved to the volume of O2 consumed in respiration is called respiratory quotient. तो ये रहा सिंपल सा फॉर्मूला, बस आपका कुछ नहीं याद करना है। अब याद क्या करना है कि जो डिफरेंट अपने रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट्स होते हैं, ठीक है, उनकी वैल्यू याद करनी है। ग्लूकोज की कितनी होती है, प्रोटीन्स की कितनी होती है, फैट्स की कितनी होती है, ठीक है, तो ये सब हमें अब देखना है। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे अपना ग्लूकोज से। तो अब देखो रिएक्शन लिखो, C six H twelve O six plus six O two, ठीक है, यहाँ पे क्या मिलेगा, six C O two plus six H two O plus में एनर्जी। अब यहाँ पे volume of C O two evolved कितना हो रहा है, six molecules of C O two plus volume of O two consumed six molecules of O two. तो आंसर यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन। दैट मीन्स कि ग्लूकोज का रेस्पिरेटरी क्वोशेंट कितना होता है, वन होता है। और एक यही होता है सब्सटेंस जिसका आर क्यू क्या होता है, वन होता है, ठीक है, बाकी किसी का वन नहीं होता। तो एग्जाम में पूछा जाता है कि वन रेस्पिरेटरी क्वोशेंट किसका होता है। तो अब हम नीचे मूव करते हैं, यहाँ पे देखो दे भी रखा है, ठीक है। दूसरा, जब when fats are used in respiration, तो फैट्स का बता रखा है, अब फैट्स में यहाँ पे रिएक्शन दे रखा है पूरा, तो ऊपर क्या आया 102 मॉलिक्यूल्स ऑफ CO2, नीचे क्या आया 145 मॉलिक्यूल्स ऑफ O2। तो अपना रेशियो क्या आया? पॉइंट सेवन। अब क्योंकि रेशियो है तो इसका कोई यूनिट नहीं होगा, ठीक है। तो हमारे फैट्स का हम साथ साथ लिखते भी रहते हैं। ग्लूकोज, ग्लूकोज का रेस्पिरेटरी कोशेंट हो गया वन, थोड़े डार्क कलर से लिख देते हैं। तो ग्लूकोज का रेस्पिरेटरी कोशेंट हो गया वन, फैट्स का अपना क्या हो गया ज़ीरो पॉइंट सेवन, और प्रोटीन्स का इन्होंने रिएक्शन नहीं दे रखा बट सॉल्व कर रखा है, तो प्रोटीन्स का अपना रेस्पिरेटरी कोशेंट होता है ज़ीरो पॉइंट नाइन। एग्जाम में बहुत बारी ऐसे क्वेश्चंस दिए हैं, ठीक है, तो आपको ये याद रखने हैं। अब कभी-कभी एग्जाम में हमसे ये भी पूछ लेता है कि ऐसे कौन से सब्सटेंसेस हैं जिनका रेस्पिरेटरी कोशेंट जो होता है वो मोर देन वन होता है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लिखते हैं ऑक्सैलिक एसिड। ऑक्सैलिक एसिड का रेस्पिरेटरी कोशेंट होता है वन, यानी कि वहाँ पे सी ओ टू ज़्यादा प्रोड्यूस होता है कंपेयर टू ओ टू, ठीक है। दूसरा यहाँ पे आता है अपना मैलिक एसिड। तो मैलिक एसिड का रेस्पिरेटरी कोशेंट जो है अपना वो होता है वन पॉइंट थ्री थ्री। और सिंपली वी कैन से अपने जो ऑर्गेनिक एसिड्स होती हैं, ऑर्गेनिक एसिड्स, उनका रेस्पिरेटरी कोशेंट होता है मोर देन वन, ठीक है। तो अब एक और क्वेश्चन बन गया कि more than one respiratory quotient हमें किसके अंदर देखने को मिलता है। अब इस टॉपिक को ख़त्म करने से पहले एक लास्ट बात, और वो क्या है कि एनएरोबिक रेस्पिरेशन के अंदर अगर हम रेस्पिरेटरी कोशेंट निकालें तो कितना होगा। तो यहाँ पे देखो C six H twelve O six, okay, और यहाँ पे हम जाइमेस ले लेते हैं एंजाइम, तो हमें यहाँ पे क्या मिलेगा, alcohol. C six H five O H plus two C O two. अब अगर इसका आर क्यू हम निकालें तो ऊपर तो क्या आ जाएगा टू सी ओ टू, नीचे अपना ओ टू यूज नहीं हुआ यानी कि ज़ीरो ओ टू। तो अब इस केस में रेस्पिरेटरी कोशेंट क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा, ओके। तो अब आप देख सकते हैं कि अपना रेस्पिरेटरी कोशेंट वन हो सकता है, इन्फिनाइट हो सकता है, लेस देन वन हो सकता है और मोर देन वन भी हो सकता है। तो इनका टिपिकली पूछेंगे नहीं ऑक्सैलिक एसिड का वैल्यू या मैलिक एसिड का वैल्यू पूछेंगे नहीं, बहुत मुश्किल चांसेस है। पूछेंगे कि मोर देन वन किसका होता है आर क्यू, तो आपको क्या बताना है, ऑर्गेनिक एसिड्स का, ठीक है। इन्फिनिटी किस केस में आता है, तो एनारोबिक रेस्पिरेशन में आता है वन। फैट्स की और प्रोटीन्स की और ग्लूकोज की, ये तो देखो तीन basic है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो उसकी तो आपको याद करनी पड़ेगी, ओके। तो यहाँ पे अपना चैप्टर खत्म होता है respiration in plants. Next videos में हम आने वाली वीडियोस में देखेंगे अपना प्लांट फिजियोलॉजी का next chapter, that is plant growth and hormones. Thank you so much.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।